हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, कैसे हो सब आप? आशा है कि बहुत बढ़िया होंगे। आज हम बनाएँगे 21 मोदक रोज पिस्ता कोकोनट फ्लेवर में। सबसे पहले हमें कोई भी हेवी बॉटम या नॉनस्टिक पैन ले लेना है। इसमें हमें लेना है घी। घी को अच्छे से मेल्ट होने देना है। यहाँ पे मैंने काउ मिल्क घी लिया है फ्रेंड्स। यहाँ पे देखिए, अच्छे से हमें इसे मेल्ट होने देना है। मीडियम फ्लेम पे इसे रखना है। इसमें हम ऐड करेंगे मिल्क। जैसे ही घी मेल्ट हो जाता है, हमें ऐड करना है मिल्क। मैंने अमूल ताज़ा का टेट्रा पैक यूज किया है। अब हम डालेंगे इसमें शुगर। यहाँ पे मैंने रिफाइंड शुगर लिया है। स्वीटनेस आप अपने हिसाब से कर सकते हो, बट जो मैंने स्वीटनेस बताया है वो परफेक्ट है। तो यहाँ पे देखिए एक बॉईल आ चुका है फ्रेंड्स। अब हमने फ्लेम को बंद कर देना है। इसमें हमें डालना है अमूल्य मिल्क पाउडर। आप नेस्ले का भी ले सकते हो, बट अच्छी क्वालिटी का हमेशा आपको मिल्क पाउडर यूज करना है ताकि हमारा, हमारे मोदक जो है बहुत ही यमी डिलीशियस बने। अब हमें डालना है इसमें डेसिकेटेड कोकोनट या कोकोनट का बुरादा जिसे कहते हैं। अच्छे से मिक्स कर लेना है। साथ में हमें लेना है ताज़े रोज पेटल्स जो मेरे घर में है, मैंने वही यूज किया है मेरे गार्डन में से। और साथ में हमें लेना है पिस्ता फाइनली चॉप्ड, हमें लेना है आलमंड। अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है। फ्लेम को हमने बंद रखा है फ्रेंड्स, ये ये हमेशा याद रखना है। ओके, सारे इंग्रेडिएंट पहले अच्छे से मिक्स कर देना है। उसके बाद हमने फ्लेम को ऑन कर दिया है। ओके, अब देखिए इसे लगातार हमें चलाते रहना है जब तक ये अच्छे से गाढ़ा नहीं हो जाता। फ्लेम को हमेशा मीडियम लो ही रखिएगा। ये देखिए अब ये मिश्रण गाढ़ा हो रहा है। इसमें हमें डालना है रोज इमल्शन। अगर रोज इमल्शन नहीं है तो आप यहाँ पे रूह अफ़ज़ा इमल्शन ले सकते हो या फिर व्हाइट रोज इसेंस और पिंक कलर भी ले सकते हो। बहुत ही ब्यूटीफुल कलर के हमारे ये मोदक बनेंगे। ये देखिए मिश्रण को अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है, लगातार चलाते रहना है। ये देखिए फ्रेंड्स, डो कंसिस्टेंसी में आ चुका है हमारा मिश्रण। यहाँ पे ऑलमोस्ट रेडी हो गया है। फ्लेम को हमेशा मीडियम लो ही रखिए ताकि ये जले ना। ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा मिश्रण रेडी है। अब हम इसे प्लेट में निकाल लेंगे और पूरी तरीके से इसे ठंडा कर लेना है। ये देखिए पूरी तरीके से ठंडा हो चुका है। यहाँ पे एक बार इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। अच्छे से मिक्स करने के बाद एक छोटा सा पोर्शन ले लीजिए और चेक कीजिए। ये देखिए ये बॉल्स बन रहा है, मीन्स मिश्रण एकदम परफेक्ट है। मोदक हम बना लेते हैं। यहाँ पे मैंने प्लास्टिक का मोल्ड ले लिया है, आप कोई भी मटेरियल का ले सकते हो। और इस तरीके से ड्राई फ्रूट में मैंने कोट कर लिया है। और यहाँ पे हमें मोदक मोल्ड को अच्छे से घी से ग्रीस कर लेना है, मेल्टेड घी से। और ये जो हमने बॉल लिया है पिस्ता में कोट करके इसे अच्छी तरीके से मोदक मोल्ड में डालिए, अच्छे से प्रेस कीजिए और यहाँ पे आराम से हमें निकाल लेना है और हमारा ये जो मोदक है ये रेडी है। ये देखिए कितना ब्यूटीफुल हमारा मोदक बन चुका है। आपको रेसिपी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताना फ्रेंड्स। इसी तरीके से मैं पूरे 21 मोदक बना रही हूँ। मैंने तो बापा के लिए मोदक बना लिए हैं फ्रेंड्स। आपको कैसी लगी रेसिपी कमेंट में ज़रूर बताना और ज़रूर ट्राई करना। ये देखिए फ्रेंड्स, कितने सुंदर लग रहे हैं हमारे Rose pista coconut modak. और अभी तक आपने Priya's magical kitchen, Priya's magical kitchen Facebook page, Instagram and YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको डेली अपडेट्स मिलते रहे। और ज़रूर ट्राई करना फ्रेंड्स, बापा के लिए ये पूरे 21 मोदक की रेसिपी मैंने आज आपके लिए लाई हूँ। Thank you.